दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं एक application development कराने से पहले हमारे पास क्या क्या रेडी रहना चाहिए। देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप एक एप्लीकेशन डेवलप कराने जा रहे हो किसी भी कंपनी के पास, तो आपके पास क्या रेडी रहना चाहिए, वरना वहां जाने के बाद आप एकदम भौचक्का रह जाओगे कि मैं पूछूं क्या। ठीक है, मेरे क्लाइंट ने मुझे फ़ोन किया कि सर ओटीटी एप्लीकेशन बनाने में कितना कॉस्ट आता है, ये क्वेरी थी उसकी पूछने के लिए, मतलब बस उसने मुझे नॉर्मल क्वेश्चन पूछा था। मैंने उसको मेरा एक video रिकमेंड किया कि आप यूट्यूब पे सर्च करो कि ओटीटी app बनाने में कितना खर्चा आता है, हमारा video आपको दिखेगा वहां पे, जो कि बीस मिनट के आसपास होगा। उस video में मैंने और भी एक्स्ट्रा पांच ऐसी चीजें बता दी हैं जो कि शायद आप वो video देखने के बाद अगर मुझसे कांटेक्ट ना करो, किसी अदर कंपनी से कांटेक्ट करते हो, तो वो पांच सवाल आप पूछ पाओगे। ठीक है दोस्तों, मेरे video में मैं कभी ये नहीं बोलता कि सिर्फ application development आप हमसे कराओ, आप किसी भी डेवलपमेंट कंपनी से करा सकते हो, पर आप क्योंकि नॉन टेक्निकल हो तो वो आपको वहां पे घुमा देंगे, चीजें रिक्वायरमेंट जो आपकी है, जो आपको चाहिए वो आपको नहीं मिल पाएगा। इसलिए मैं रिकमेंड करता हूं मेरे वीडियोज वॉच करो अगर आप application development में इंटरेस्ट रखते हो तो। ठीक है, तो मेरे कहने का क्या मतलब है दोस्तों, जब भी आप एक application development कराने जा रहे हो तो वहां जाके आप स्टक ना हो जाओ, वहां जाके आप क्या पूछो इसमें कंफ्यूज ना हो जाओ। इसलिए सबसे पहले आपको अपना रिक्वायरमेंट रेडी कर लेना चाहिए कि आपकी एक्चुअल में रिक्वायरमेंट है क्या। देखो आपकी आपका जो आइडिया है वो मार्केट की बहुत अच्छी प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहा होगा, लेकिन अगर आप अपने आइडिया को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हो किसी डेवलपमेंट कंपनी को, तो वो आपकी रिक्वायरमेंट को समझेगा नहीं, जैसा आपको एप्लीकेशन चाहिए वैसा आपको मिलेगा नहीं। ठीक है, तो पहले तो आप एक रिक्वायरमेंट नोट डाउन करो, पीडीएफ बनाओ, थोड़ा टाइम स्पेंड करो। देखो लोगों के अंदर इतना जल्दबाजी होता है ना, पेशेंस ही नहीं रहता है। मेरे दिमाग में एक आइडिया आया, या फिर हो सकता है कि आपने मेरा कभी video देखा, अच्छा यार ये आइडिया बड़ा सही दे रहा है, आपने फटाक से डेवलपमेंट कंपनी को कांटेक्ट करना चालू कर दिया, भाई कितने में बनेगा, क्या प्रोसेस है। क्यों जाते हो डायरेक्टली, क्यों पूछने लगते हो? पहले आप खुद तो प्लान कर लो, एक पीडीएफ रेडी करो। पीडीएफ रेडी करने में आपका आधा, अगर आधा घंटा एक घंटा जाता भी है, आप इन्वेस्ट भी तो कर रहे हो, एक लाख दो लाख पांच लाख दस लाख जैसे भी आपकी रिक्वायरमेंट है, उतना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, एक लाख दो लाख छोड़ो, अगर आप कहीं दस हजार भी इन्वेस्ट कर रहे हो कोई छोटे ऐप के लिए तो भी तो टेन थाउजेंड मुझे नहीं लगता कि बहुत कम अमाउंट होता है। तो दस हजार इन्वेस्ट करने से पहले आप आधा घंटा तो एटलीस्ट पीडीएफ रिक्वायरमेंट को बनाने में लगाओ, क्योंकि रिक्वायरमेंट जब आप बनाओगे तब आप वो रिक्वायरमेंट जब डेवलपमेंट कंपनी के पास जाके बोलोगे कि मुझे एक्चुअल में ऐसा चाहिए एप्लीकेशन, इसमें होम स्क्रीन पे ये होना चाहिए, होम जब कोई बटन पे कोई क्लिक करे तो उसके सामने ये डिटेल पेज स्क्रीन ओपन होना चाहिए। जब ये आप पीडीएफ के जरिए, प्रेजेंटेशन के जरिए अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर पाओगे डेवलपमेंट कंपनी को, तो पॉसिबिलिटी ज्यादा है कि एक तो आपका डेवलपमेंट कॉस्ट वहां पे बच जाएगा, पैसा आपका बचेगा। ठीक है, दूसरा चीज ये है कि आपकी जो एक्चुअल रिक्वायरमेंट है वो डेवलपमेंट कंपनी समझ चुकी है, यानी कि आपको बार बार फोन करके वो परेशान नहीं करेगी, आपको सही समय पे आपका एप्लीकेशन प्रोजेक्ट मिल जाएगा। ठीक है, सेकंड चीज यह है दोस्तों कि आपको पहले से प्रिपेयर रहना है बजट के लिए। चलो ठीक है, आप डेवलपमेंट कंपनी से जब पूछते हो कि भाई कितना बजट आएगा, आपने दस कंपनी से पूछा, दस ही आपको अलग अलग कोटेशन देंगे, प्राइस सब जगह आपको ऊपर नीचे होगा। तो मेंटली आपको खुद को प्रिपेयर करना है पहले कि यस बजट ऊपर नीचे हो सकता है, मेरी रिक्वायरमेंट ये है, उस हिसाब से मुझे ऐसा, मतलब मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूं जितना आपका रिक्वायरमेंट है, अगर मतलब आपको ऐसा लगता है कि आपने दस डेवलपमेंट कंपनी से बात की तो मतलब दस में से चार पांच लोगों ने लगभग दो तीन लाख के आसपास बताया है, तो आप फाइव लाख समझ के चलो। Because क्या होता है, जब हम एप्लीकेशन डेवलप कर रहे होते हैं या फिर जब करवा रहे होते हैं तो बीच में हमें ऐसा लगता है कि नहीं यार ये फंक्शन ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, क्योंकि एक ही दिन में आप सारी चीजें डिसाइड नहीं कर सकते हो। और जब डेवलपमेंट प्रोसेस हो रहा होता है उस टाइम पे जब आप रिक्वायरमेंट चेंज करते हो तो डेवलपमेंट कंपनी आपसे चार्ज मांगेगी कि भाई ये फंक्शन तो आपने स्टार्टिंग में बोला नहीं था, तो थोड़ा अपना बजट भी एक्स्ट्रा रखो, ठीक है। उसके बाद में तीसरा चीज, जब आप क्योंकि आप एक एप्लीकेशन बनाने जा रहे हो, अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, तो आपका मोनेटाइजेशन मॉडल क्या है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ठीक है। आप प्रोडक्ट बेच रहे हो यानी आप डायरेक्ट सेल कर रहे हो, वहां पे कोई प्रोडक्ट आपका डायरेक्ट अर्निंग आ रहा है, ठीक है। आप एडवर्टीजमेंट के जरिए पैसा कमा रहे हो, आप उसके अंदर कुछ अलग आपका मोनेटाइजेशन मॉडल इंप्लीमेंट करा रहे हो, ये चीजें बिल्कुल क्लियर रहनी चाहिए। क्योंकि क्या होता है, एप्लीकेशन बनने के बाद हमको ये रिग्रेट फील नहीं होना चाहिए कि यार ये मोनेटाइजेशन मॉडल अगर मैं इंप्लीमेंट कराता तो शायद आज मैं इससे ज्यादा पैसा कमाता। एक और पॉइंट आपको बता दूं दोस्तों, एप्लीकेशन जब आप बनाने जा रहे हो उसके पहले एक चीज के लिए और रेडी रखो खुद को, प्रमोशन के लिए और यूजर्स के लिए। एप्लीकेशन बनने के बाद आपने अच्छा खासा इन्वेस्ट कर दिया, यानी कि कहने का मतलब यह है कि आपने बहुत अच्छा बंगलो बना दिया, लेकिन उस बंगलों में रहने के लिए कोई है ही नहीं, क्योंकि आपने बंगलो बनाने के चक्कर में अपने रिश्तेदार छोड़ दिए पीछे, ठीक है। वैसे ही जब आप एक कोई भी अगर आप एप्लीकेशन बनाने जाते हो तो प्रमोशन के लिए पहले से प्रिपेयर रखो खुद को कि मेरे को यहां प्रमोट करना है, मेरी टारगेटेड ऑडियंस ये है, क्योंकि यूजर रहेंगे तो आपका एप्लीकेशन चलेगा, एप्लीकेशन चलेगा तो आप पैसा कमाओगे। ये कुछ चीजें हैं बेसिक जिसको जिसका ख्याल आपको रखना चाहिए स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग के फेज में जब आप एप्लीकेशन बनवाने जाते हो तो। और ये कुछ पॉइंट्स अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।